Very good evening and a very very warm welcome back to all of you dear learners. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने इस प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? Very good evening. Are you able to view me? क्या ऑडियो वीडियो दोनों विजुअल क्लियर हैं? जल्दी से एक बार फटाक से कमेंट करके सभी स्टूडेंट्स बता देंगे कि जी सर ऑडियो वीडियो दोनों क्लियर हैं। Yes, very good evening, very very warm welcome. कैसे हैं आप सभी दोस्तों? राइट, सो सैटरडे और संडे को हम वीकेंड पे नहीं मिले थे, अब उसकी भरपाई कहीं न कहीं आज करने की कोशिश करेंगे। और भरपाई तो क्या कहूं, मैं ये कहूं कि कहीं न कहीं हम और बेहतर कंटेंट आपके सामने लेके आ रहे हैं। जी हां दोस्तों, जब भी कहा जाता है कि चार कदम आगे बढ़ने के लिए आपको दो कदम पीछे जरूर जाना पड़ सकता है, पर याद रखना उस समय पेशेंस और परसिवरेंस दोनों को मेंटेन रखना होगा, धीरज रखना बहुत ही अनिवार्य है। राइट, तो आप सभी दोस्तों, आप सभी का जो प्यार मिल रहा है इन सेशंस को, I am really really grateful for that. आप सभी के लिए कृतज्ञता है। <clears throat> संकल्प बैचेस ऑलरेडी हमारा ongoing and I hope that आप इसका भरपूर फायदा भी उठा पा रहे हैं दोस्तों। आज की इस क्लास में दोस्तों हम लोग जो बात करने वाले हैं वह है the Hindu के और इंडियन एक्सप्रेस के चार महत्वपूर्ण आर्टिकल्स और एक कहीं न कहीं जो है आपके पास में एडिटोरियल, वह भी डिस्कस करने वाले हैं। Very good evening. Brief introduction about myself. मेरा नाम जगदीश चंद्र जांगिड़ है। सत्तर हजार से ज्यादा विद्यार्थियों को सिविल सर्विसेज और जुडिशियल सर्विस प्रिपरेशन के अंदर मेंटोरशिप दी है मैंने। आठ वर्ष से ज्यादा अध्ययन अध्यापन का एक सहज अनुभव आपके सामने रखूंगा, जहां पे मैं आपको ज्योग्राफी, पर्यावरण, विज्ञान व the Hindu current affairs जैसे मौलिक फंडामेंटल जो सब्जेक्ट्स है, जो कि इनकी समझ के बिना कहीं न कहीं यूपीएससी एक डिस्टेंट ड्रीम प्रतीत होता है, उन विषयों को बेसिकली मैं आपके सामने मेरे नॉलेज को, मेरी समझ को एक सहज शब्दों में साझा करने की कोशिश करूंगा। और आप सभी जुड़ सकते हैं मेरी कम्युनिटी से पीडब्ल्यू के official Telegram channel Jagdish underscore Jangid sir के ऊपर, और जे जे सर पीडब्ल्यू यूपीएससी पे भी आप अपने क्वेरीज और होमवर्क सबमिट कर सकते हैं जो कि इवेल्युएट किए जा सकेंगे दोस्तों। Goes without saying, the Hindu, Indian Express या आपके पास में रीजनल न्यूज़पेपर्स आपकी प्रिपरेशन का एक आधार मूलभूत स्तंभ है दोस्तों। अतएव यह प्रारंभिक परीक्षा हो, मुख्य हो अथवा साक्षात्कार, तीनों ही लेवल के ऊपर आपको हेल्प करने वाला है। आज के इस सेशन को हमने बाइलिंगुअल द्विभाषी रखने की पूर्ण कोशिश की है। हम कोशिश करेंगे कि यह सेशंस पीएससी और यूपीएससी दोनों विद्यार्थियों के लिए कहीं न कहीं सहकारी और एक तरीके से अ, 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 सिद्धकारी भी सिद्ध हो। Right, a very good evening, a very very warm welcome back.
सो, आपके पास में हम इन पांच घटनाओं के ऊपर दोस्तों बात करने वाले हैं। चीन की घटना ने भारत के एकमात्र वानर के बारे में चिंता उत्पन्न कर दी है, क्या रीजन है आपके पास में, राइट। सो यहां पे हम इस टॉपिक को करने वाले हैं। तत्पश्चात हम बात करेंगे, केंद्र का कहना है कि बिजली एक प्राकृतिक आपदा नहीं है। अगर कहीं पे भी बिजली गिरती है तो उसको आज की तारीख में वर्तमान परिस्थितियों में प्राकृतिक आपदा की कैटेगरी में नहीं रखा गया है। So what do we mean by that when we say, जब हम ये चीज कहने की कोशिश करते हैं कि sir lightning is not a natural disaster, और केंद्र सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों बेसिकली लाइटनिंग को एक जो है आपके पास में प्राकृतिक आपदा नहीं कह रहा है, उसका क्या रीजन है, यहां पे जीएस में उसको भी पढ़ेंगे। अभी यूनाइटेड किंगडम ने कहीं न कहीं ट्रांस पैसिफिक व्यापार ब्लॉक, जो ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप है टीपीपी, उस ब्लॉक को बेसिकली ज्वाइन कर दिया है आज 16 जुलाई को दोस्तों, ठीक है ना, इस पर हस्ताक्षर किए। अभी इराक और सीरिया के बीच में बेसिकली काफी समय से तनातनी चल रही थी और इराकी प्रधानमंत्री ने अभी सीरिया युद्ध के बाद पहली यात्रा की है दमस्कस की, ठीक है ना। तो अंतर्राष्ट्रीय रिश्तों के अंतर्गत बेसिकली इसकी भी एक समग्र जानकारी हम लेने की कोशिश करने वाले हैं। फिर हम प्रवाल विरंजन या कोरल ब्लीचिंग के बारे में पढ़ने वाले हैं और कोरल ब्लीचिंग महत्वपूर्ण है प्रारंभिक मुख्य परीक्षा दोनों के दृष्टिकोण से। देखिए दोस्तों, आप सभी को बेसिकली मैं यहां पे एक चीज बहुत ही क्लैरिटी के साथ में स्टैब्लिश करना चाहता हूं। यह सेशंस यूपीएससी और पीएससी के हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाला है। तो आप और आपके सर्कल में जितने भी तमाम स्टूडेंट्स हैं जिनको कहीं न कहीं पीसीएस या यूपीएससी और दोनों ही बेसिकली जो है आपके पास में तैयारी का एक सोर्स चाहिए, क्योंकि हिस्ट्री के, पॉलिटी के, ज्योग्राफी के, इकोनॉमी के, करंट के जो भी महत्वपूर्ण पहलू है वो उसमें बेसिकली हम समसामयिक विषयों को, current affairs को जरूर इंक्लूड कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आप यहां पे भी बात कर आ, सकते हैं, राइट। बिल्कुल सनसेट क्लॉज की बात की थी किरण, उस पर भी हम समीक्षा करने वाले बेटा। जल्दी से सभी लोग जुड़ जाइए, आज हम इन पांचों आर्टिकल्स को अच्छे से पढ़ेंगे और एक मेंस का आर्टिकल भी देखने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक है, अच्छा मैं आपको बताने वाला हूं, यह क्लास आपकी बाइलिंगुअल है, आज से यह क्लास आपकी बाइलिंगुअल होने वाली है, अर्थात हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम के विद्यार्थियों के लिए यह एक सौगात है इस चैनल के माध्यम से कि गांव में बैठे हुए विद्यार्थी जिनको the hindu नहीं मिल पाता है, आपको डरना नहीं है, बने रहिए। पूर्णतः मैं आपको कह रहा हूं 90% current affairs आपको प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा में यहीं से मिलने वाला है, हिंदी माध्यम के विद्यार्थी। और अगर कहीं ना कहीं इंग्लिश माध्यम के विद्यार्थी जो पिछले एक हफ्ते के हिंदी क्लासेस के कारण ड्रॉप आउट थे, अब उनके लिए भी हम इंग्लिश के अंदर सारा कंटेंट लेके आ रहे हैं, तो आप निश्चिंत रहें, आप भी जुड़े और अपने अन्य दोस्तों को भी बेसिकली यहां इन्वाइट जरूर कीजिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। यहां जीएस पेपर थ्री में बायोडायवर्सिटी, जैव विविधता के ऊपर यह प्रश्न बन सकता है। क्या हुआ है कि ग्लोबल गिबन नेटवर्क, जिसको जीजीएन कहा गया है, इन्होंने अभी जो है फर्स्ट मीटिंग की है चाइना के हाइकौ के अंदर, और इन्होंने हेनान प्रोविंस के अंदर यहां पे मीटिंग करते हुए क्या कहा, इन्होंने कहा है they raised concern of the declining status of the gibbon. <coughs> तो गिबन है यह एक प्रजाति है वानरों की और इनकी जो है गिरती परिस्थिति पर अभी चिंता जताई गई है इस संस्थान, इस नेटवर्क के द्वारा। तो सबसे पहले इस संस्थान को, इस नेटवर्क को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों, ठीक है। अभी the hindu का ये आर्टिकल है, the China events raises the concerns over India's only ape. The hoolock gibbon, the unique to the Northeast, is one of the 20 species of the ape and a high risk of extinction. कहीं न कहीं यह विलुप्त होने की कगार के ऊपर भी और भारत में पाई जाने वाली गिबन की, वानर की मात्र एक प्रजाति जो मात्र नॉर्थ ईस्ट में मिलती है। कहां मिलती है आपके पास में? उत्तर पूर्वी भारत में मिलती है। आइए इसकी समीक्षा करते हैं। क्या ऐसे प्रश्न पहले भी पूछे गए हैं श्रीमान? बिल्कुल पूछे गए हैं आपके पास में ऐसे प्रश्न, जैसे कि कौन सा आ, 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 जीव जंतु है, कौन सी बायोडायवर्सिटी जो है कहां पे मिलती है। जैसे भीतरकनिका उड़ीसा के अंदर, क्या आपके पास में यहाँ पे सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल पाए जाएंगे? जी हाँ सर। क्या हमारे great national park, desert national park के अंदर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड मिलेंगे? जी हाँ सर। क्या यहाँ पे एराविकुलम केरला के अंदर जो है हैलॉक गिबन मिलने वाले हैं आपके पास में? तो कहीं ना कहीं आपके पास में जो नीतिगत विषयों के ऊपर यहाँ पे बात की जा सकती है, right. So these are the pointers जहां पे आपके प्रीलिम्स में भी प्रश्न पूछे गए हैं, इसको याद रख सकते हैं बिल्कुल, राइट। समग्र बैच जो चल रहा है जहां पे आपको एनसीईआरटी से रिलेटेड तमाम जानकारी दी जा रही है प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से, आप निश्चिंत रहें। हर रोज एक विषय का एक पार्ट आपके शाम को 8 बजे अपलोड किया जाता है, राइट। उसका पूरा टाइम टेबल जो है कौन सा आने वाला है वह कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर, इसी चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में आपको उसकी जानकारी दे दी गई। तो I guess आप एनसीईआरटी या अन्य विषय के समग्र बैच की जानकारी कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से ले पाएंगे दोस्तों। आप निश्चिंत रहें, बने रहे हमारे साथ में। सो, ऐसे ही कुछ आ, आ, जो है आपके पास में क्वेश्चन है उनको थोड़ा सा सॉल्व करने की हम कोशिश करते हैं। ये आर्टिकल बहुत ही महत्वपूर्ण है, मार्केट 5 स्टार आर्टिकल, क्योंकि इस पे ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, कौन से एरिया में कौन सा जंतु मिल रहा है, कौन सी स्पेसीज कहाँ मिल रही है, है ना, ये प्रश्न पूछे गए। आइए इसको थोड़ा सहजता से समझते हैं कि सर ये गिबन क्या है। गिबन जो है आपके पास में आ, आ, सभी उत्तरमुखी में सबसे छोटा और सबसे तेज दौड़ने वाला वानर है। ऑब्वियसली यहाँ पे मंकी का स्पीसीज है, वानर का ही एक स्पीसीज है, प्रजाति है, पर सबसे ज्यादा तेज दौड़ने वालों में से क्या है ये आपके पास में सबसे ज्यादा तेज दौड़ने वालों में से, प्लस सबसे छोटी साइज भी होती है। इनकी साइज क्या है आपके पास में? साइज सबसे छोटी होती है और स्पीड सबसे फास्ट होती है इनकी, राइट। यह अत्यंत बुद्धिमान होते हैं। Obviously goes without saying, evolution के अंदर जो गिबन्स हैं, जो एप्स हैं, वह आपके पास में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रजाति मानी जाती है, अत्यंत बुद्धिमान है, विशिष्ट व्यक्तित्व और मजबूत पारिवारिक संबंध होते हैं। इनके अंदर भी बेसिकली जैसे सोशल कनेक्शन बहुत ही अच्छे होते हैं, राइट। ये भी झुंड में रहना पसंद करते हैं, ये भी बकायदा आपके पास में इनमें भी राइट्स ऑफ पैसेज शायद बेसिकली पाए जाते होंगे। क्या यह क्लियर है आप सभी को? सो, यहां पे आवास की बात की जाए तो हुलक गिबन जो कौन सा है, अभी हम किस प्रजाति की बात कर रहे हैं बच्चा, अभी हम जिस प्रजाति की बात कर रहे हैं उसको कहा जा रहा है हुलॉक गिबन। क्या कहा जाता है आपके पास में? हुलॉक गिबन। और यह कहां है? भारत के नॉर्थ ईस्ट के अंदर पाया जाता है, है ना। और पृथ्वी के ऊपर पूरा 20 मात्र प्रायः जो है ऐसी इसकी क्या पाई जाती है दोस्तों, प्रजातियां पाई जाती हैं पूरे अर्थ में गिबन्स की। अतुल सुनिएगा बच्चा, पूरे अर्थ में गिबन्स की 20 प्रजातियां पाई जाती है, उसमें से सिर्फ एक भारत में पाई जाती है, उसमें से एक भारत में पाई जाती है। कौन सी पाई जाती है मानसी बेटा? श्वेता हुलुक गिबन, हुलुक गिबन पाई जाती है आपके पास में। इनका स्टेटस क्या है कि सर वर्तमान में अगर मैं बात करूं आपके पास में हुलक गिबन 12,000 हैं आपके पास में, और all the twenty species are at the high risk of the extinction. तो जितने भी आपके पास में ये गिबन्स की स्पीसीज हैं, प्रजातियां हैं, ये लगभग आपके पास में लुप्त प्रायः हो सकती है। तो यह कहा जा रहा है कि अनुमानित जनसंख्या भले ही हो, परंतु यह प्रजातियां बहुत ही जल्दी बेसिकली जो है एलिमिनेट हो सकती है, एक्सटिंक्ट हो सकती है, लुप्त हो सकती हैं, है ना। तो यह चीज याद रखने को है आपके। इनका खतरा बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए पेड़ों को कटाई करना। आप अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं, आप रोडवेज, रेलवेज, डैम, इंफ्रास्ट्रक्चर, कई अवसंरचनाएं बनाते हैं, और उस चक्कर में आप क्या कर बैठते हैं, उस चक्कर में आप कई पेड़ पौधे गिरा देते हैं, जो कि इनका हैबिटेट है, जो कि इनका रहने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है। अतएव यह कहा जा सकता है कि सर इनका हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो रहा है, जहां पे ये रह रहे हैं उसी एरिया को ही डिस्ट्रॉय कर दिया जा रहा है, खत्म कर दिया जा रहा है दोस्तों। फिर से स्टडी की जाती है, अगर हम गिबन्स को अगर अच्छे से स्टडी करना चाहें तो अमेरिका के ही एक प्रकृतिविद जो हैं आर हॉर्लन, है ना, इन्होंने 1834 में असम में, मतलब ऑब्वियसली नॉर्थ ईस्ट आ गया, उत्तर पूर्व असम आ गया हमारे भारत के अंदर, सो यहाँ पे हुलुक गिबन का वर्णन किया था, जिसमें इन्होंने सबसे शक्तिशाली ध्वनिगत प्रदर्शनों को से चिन्हित किया था कि सर ये कम्युनिकेट कैसे करते, जैसे अभी मैं बोल पा रहा हूं कुछ स्वर कुछ व्यंजन के माध्यम से, और आप उसका एक सटीक अनुमान लगा पा रहे हैं कि जे सर क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे ही कहीं न कहीं अपनी भी बेसिकली जो है साउंड कॉर्ड से बेसिकली यह भी कुछ ध्वनियां निकालते हैं और विग्रस वोकल डिस्प्ले इनमें देखा जा सकता है। और इनके वोकल का डिस्प्ले का बेसिकली स्टडी किसने किया था? आर हैरलन करके जो नेचुरलिस्ट थे, उन्होंने असम के अंदर इनको स्टडी किया था। The study led to the Hyderabad base, ये अभी हैदराबाद में भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान है सीसीएमबी। क्या नाम है? सीसीएमबी। एक बार बेसिकली क्या किया गया कल्पनाथ अभिषेक, एक वर्ष आपके पास में यहां पे प्रश्न पूछ लिया गया, what is the full form of CCMB, है ना, सीसीएमबी की फुल फॉर्म कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो यह हैदराबाद में स्थित है। पूरा फॉर्म है centre of cellular and molecular biology. क्या है आपके पास में? Centre of cellular and molecular biology आपके पास में। तो हैदराबाद आधारित यह रिसर्च सेंटर जो है Centre of cellular molecular biology जिसे सीसीएमबी कह सकते हैं हम, उनके नेतृत्व में एक स्टडी की। उन्होंने बताया कि जेनेटिक विश्लेषण के माध्यम से यह साबित किया गया कि भारत में एकमात्र वानर की प्रजाति जो है वह यही है, ठीक है ना। जो हलक गिबन हम देख रहे हैं, सिर्फ ये हुलॉक गिबन भारत के अंदर क्या है आपके पास में, जेनेटिक एनालिसिस से पता चला ओनली वन स्पीसीज। अब तुम्हें पता है कि यूपीएससी का फेवरेट शब्द अगर कहीं ना कहीं अभिनव देखा जाए, यूपीएससी का फेवरेट शब्द अगर आपके पास में देखा जाए तो वो क्या है, फेवरेट शब्द ही बेसिकली ओनली मानता हूं मैं तो <laughs> ओनली, एक्सेप्ट एंड ऑल, है ना। क्यों? क्योंकि सर प्रारंभिक परीक्षा में इसी से मराता है, इसी से फंसाता है। अगर आपको चीज की समग्र जानकारी नहीं है, थोथा चना बाजे गना वाली सिचुएशन है, तो यूपीएससी ऐसी परिस्थिति आपके सामने जनरेट कर देगा, क्या यह भारत में एकमात्र स्पीसीज पाई जाती है? अब बच्चा बेसिकली कंफ्यूज हो सकता है अगर उसको पूरा समग्र ज्ञान नहीं है तो, तो कॉन्फिडेंस से लिख के आना, हाँ भारत में एकमात्र यह गिबन की स्पीसीज पाई जाती है, हर्लक गिबन, और वो भी उत्तर पूर्व में पाई जाती है। किसने बोला? सीसीएमबी में बोला। कहां है सीसीएमबी? हैदराबाद में। फुल फॉर्म क्या है? Centre of cellular molecular biology. याद रहेगा रश्मि वाला, याद रहेगा बेटा ये सबको, बिल्कुल है ना, ये सारी चीजें याद रखनी है अपन को। सो रेज्ड कंसर्न्स ओवर this. अभी यहां पे कुछ चिंताएं जताई गई है कि सर वर्ष 1900, मतलब इस शताब्दी या गत शताब्दी की अगर मैं बात करूं, वहीं से इनका वितरण और जनसंख्या गंभीर रूप से कम होते गए हैं। यह उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में छोटी सी जनसंख्या में बच गए। तो इनकी कुछ पॉपुलेशन बची है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के अंदर, है ना, जैसा कि हमने कहा 12,000 बचे हैं ये, उससे ज्यादा है ही नहीं पूरी दुनिया में। सो जीजीएन की स्थापना क्यों की गई, है ना। अब जीजीएन क्या है? Global gibbon network. ऑब्वियसली जब इनकी संख्या कम हो रही है तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पे बेसिकली एक कहीं ना कहीं हमें कोशिश करनी होगी कि परस्पर मेलजोल से या फिर बेसिकली जो नियमों की परिपालना से यहां पे इनकी जनसंख्या स्तर को स्टेबल किया जा सके, इनको बचाया जा सके। राइट और रॉन्ग, क्या यह काम किया जा सकता है? राइट, <clears throat> यह याद रखना है आपके पास में, ठीक है ना। तो इन्होंने बेसिकली क्या किया है कि सेफगार्ड करने के लिए कि जो एशिया की यूनिक नेचुरल हेरिटेज है, यह हमारी अद्वितीय प्राकृतिक विरासत है। कौन? अ, अ, जो है गिबन से, ठीक है ना। तो इन्हों बेसिकली हमको क्या करना है, जो गायन गिबन कहा जाता है, सिंगिंग गिबन कहा जाता है, इन सिंगिंग गिबन्स को मतलब ये बोलते हैं, ये गाते हैं, अपना मुंह से वोकल कॉर्ड से ये आवाजें निकालते हैं, एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, जैसे मैं और आप कर पा रहे हैं, राइट। और बहुत ही अच्छे से इनके हैबिटेट को, जहां पे ये घर बसाते हैं अपना, है ना, उनके आवासों की सुरक्षा करनी है और संरक्षण के दृष्टिकोण से बेसिकली काफी प्रमोशन करना है हमको, कानून बनाने हैं, नीतियां बनानी है, ऐसे कई प्रोग्राम कार्यक्रम हमको लेके आने हैं ताकि इनको बेसिकली हम संख्या को स्टेबल करके इवन बढ़ा सके भविष्य में। सो, यहां पे ये संगठन जो है इसके बारे में पूछा जा सकता है, आपको इसके ऊपर भी अच्छी रिसर्च करनी चाहिए दोस्तों, राइट। तो आपका अब होमवर्क है, दो होमवर्क है आज। पहला होमवर्क क्या है आपके पास में? Short note, short note CCMB, centre of cellular molecular biology पे शॉर्ट नोट। दूसरा शॉर्ट नोट क्या है? दूसरा शॉर्ट नोट है आपके पास में यहां पे <clears throat> गिबन्स के ऊपर ही है, ठीक है ना। दूसरा शॉर्ट नोट क्या है? हैलुक गिबन्स के ऊपर। किसके ऊपर है आपके पास में? हैलुक गिबन्स के ऊपर है, इसको याद रख सकते हैं। तीसरा शॉर्ट नोट है ग्लोबल गिबन नेटवर्क के ऊपर शॉर्ट नोट, ये होमवर्क है। अच्छा, सारे होमवर्क सबमिट कहां होंगे? सारे के सारे होमवर्क कहां सबमिट होते हैं बेटा? सारे के सारे होमवर्क सबमिट होते हैं J J sir PW UPSC Telegram handle पे, ठीक है। ये एक डिसिप्लिन मेंटेन कर लो। अगर तुमने डेली जो है दो पेज लिखना डिसिप्लिन मेंटेन कर दिया तो याद रखना आपके पास में मुख्य परीक्षा में 40 प्रश्न एक दिन के लिखने, 40 प्रश्न एक दिन के लिखने, है ना। एक पेपर सुबह एक पेपर शाम को होगा। तो अभी से पूत के पांव पालने दिखने चाहिए, है ना। कौन कौन लिख के बता रहे हो जल्दी से मेरे को बता दो, है ना। कौन कौन सीरियस है वो भी मेरे को बता दो, कौन पार्टिसिपेट कर रहा है वो भी मेरे को कमेंट करके बता दो कि yes we are the winners, yes we are the hustlers, और हम कहीं ना कहीं युद्ध के मैदान में उतरेंगे तभी जीतने की संभावनाएं बन पाएगी हमारी, है ना। सो, आपको बेसिकली जो है अर्जुन बनना है, अर्जुन बनना है या अभिमन्यु? अर्जुन बनना है, है ना। तो यहां पे अपने अभ्यास पे सबसे ज्यादा ध्यान देना है दोस्तों, बिल्कुल यह याद रख सकते हैं, बिल्कुल दोस्तों। सो आपके पास में यह टॉपिक क्लियर हुआ। फिर अब कहीं न कहीं यह दूसरा टॉपिक, आज का ये सेकंड हेडिंग लगाएंगे आप अपनी नोटबुक के अंदर दोस्तों, कि केंद्र का कहना है कि बिजली एक प्राकृतिक आपदा नहीं है। कहीं बिजली गिर जाती है, आदमी मर जाए, हम उसको कोई भुगतान नहीं करने वाले, हम कोई कंपेंसेशन नहीं करने वाले हैं। क्यों नहीं करने वाले हैं, उसके पीछे क्या रीजन हो सकता है सर? इसके पीछे यह रीजन हो सकता है कि केंद्र सरकार ने जो नियमावली बनाई है उसके अनुसार यह परिभाषा के अंतर्गत ना आता। तो वो नियमावली क्या है, क्या कानून है, क्या कायदे हैं और क्या हमें यूपीएससी या पीसीएस एस्पिरेंट्स होते हुए इसकी समग्र जानकारी रखनी चाहिए। आइए इस आर्टिकल की विवेचना करते हैं दोस्तों। Right right so GS paper three के अंतर्गत बेसिकली हम डिजास्टर मैनेजमेंट, आपदा प्रबंधन के अंतर्गत उस प्रसंग में इसको पढ़ने की कोशिश करेंगे। हाल ही में केंद्रीय सरकार ने बेसिकली कहा है कि it is is not in favour of declaring lightning as a natural disaster, क्योंकि कई डेथ्स हुई हैं जो इनके कारण, है ना, it prevented by making people aware of the safety step. ये कह रही है कि सर अगर बेसिकली लोगों को बताया जाए कि जब भी बिजली कड़क रही हो बाहर मत जाओ, उनको सेफ्टी स्टैंडर्ड्स बताया जाए, आपके पास में कहीं न कहीं जागरूक किया जाए, सुरक्षा कदम क्या उठाए जा सकते हैं उसके बारे में हम ये कर सकते हैं, हम अवेयरनेस के लिए कर सकते हैं कुछ काम। पर याद रखना, दूरदर्शन हो या कई न्यूज चैनल्स हो, अभी आप उस पर बेसिकली कई जगह पे देखने की कोशिश करेंगे राष्ट्रहित में जारी, एक ऐसा आता है ना, है ना, issued in the in the public welfare interest, है ना। तो ऐसा बेसिकली लिख करके कहीं ना कहीं एक एनिमेशन वीडियो प्ले होता है कि बाहर नहीं जाना चाहिए, है ना, फला फला पोल गिरा उसके पास नहीं जाना चाहिए, पानी इकट्ठा हो उसके पास नहीं जाना चाहिए, फला, काफी सारे पॉइंटर्स वहां पे बताए जाते हैं दस पंद्रह बीस सेकंड के एनिमेशन में। रीजन क्या है?
सरकार कह रही है कि भाई मैं खाली तुमको अवेयर कर सकता हूं, क्योंकि याद रखना अगर इसके कारण मृत्यु हो गई तो हम कहीं भी आपके परिवार को किसी भी तरह की सहायता, मदद, किसी तरह का कंपेंसेशन देने में अक्षम रहेंगे। क्यों? क्योंकि अभी तक केंद्र सरकार ने कहीं न कहीं इसको प्राकृतिक आपदा, नेचुरल डिजास्टर घोषित नहीं किया। अब आप कहोगे सर है तो प्राकृतिक आपदा ही, एक आदमी बेचारा खेत में खड़ा था, ऊपर से बिजली गिरती है, वह बेसिकली हाथों हाथ जो है मर जाता है। इंडीड सर यह आपकी बात सही है, सारे प्राकृतिक इवेंट है, पर वो प्राकृतिक इवेंट जब तक हमारे कानूनी दस्तावेजों में नहीं बोलते तब तक वह चीज नहीं हो सकती है। यह ठीक वैसी ही बात है आपके पास में, जैसे अभी जॉली एलएलबी, जॉली एलएलबी के अंदर आपने देखा होगा कि कोर्ट के अंदर जज साहब कहते हैं कि ये आदमी सर जिंदा है या मर गया है, इसका बेसिकली डेथ सर्टिफिकेट लेकर आओ। जिंदा आदमी का डेथ सर्टिफिकेट ले जाके दे दिया जाता है, है ना, <laughs> जिंदा आदमी का क्या दे दिया जाता है, डेथ सर्टिफिकेट, और सरकार और कोर्ट दोनों उसको मृत मान लेते हैं, दोनों उसको मृत मान लेते हैं, है ना। अब वो आदमी आके कोर्ट के अंदर आके कहता है कि साहब मैं तो जिंदा हूं और आपने मेरा मृत्यु प्रमाण पत्र बेसिकली दे दिया, डेथ सर्टिफिकेट दे दिया। तो कोर्ट क्या कहती है उसको, फिर कोर्ट कहती है कि तुम जिंदा हो साबित करो, कहीं सरकारी कागज में लिखा हुआ है कि तुम जिंदा हो, है? वो ठीक हाथ बाहर जाकर के दरोगा से फाइट करता है, उसमें एफआईआर होती है, हाथों हाथ एफआईआर में उसका नाम लिखा जाता है, ये देखो ये सरकारी कागज में मेरा नाम। तो यहां पे भी लकीर के फकीर है, कहीं ना कहीं इसको ब्यूरोक्रेटिक बॉटलनेक्स कहा जा सकता है। हम्म? यहां पे गवर्नमेंट की भी कुछ लिमिटेशंस है, गवर्नमेंट चाह के भी बेसिकली वो काम नहीं कर पाती, क्योंकि जो कानून, जो एक्ट, जो नीति, जो नियम हमने बनाए हैं उनमें कहीं ना कहीं एक लिमिटेशंस हैं, उनमें कहीं ना कहीं कुछ प्रतिबद्धताएं हैं, इसको याद रखा जा सकता है। इंडीड सो केंद्र सरकार ने बेसिकली कहा है कि माना आकाश से बिजली गिरती है, प्राकृतिक घटना, पर हम नहीं कहते, हम कोई कंपेंसेशन नहीं दे रहे, बच के रहो, घर में रहो। आओ इसको जानने की कोशिश करते हैं बच्चा। Lightning not a natural disaster says the central government, number of the dead due to lightning has been increasing. कैसे लगातार जो मृत्यु हो रही है, कई मौतें हो रही हैं बिजली गिरने से, है ना। So if it joins the list of natural disaster, तो अगर बिजली से मरने वाले लोगों की जो मृत्यु है उसको प्राकृतिक आपदा से जनित मृत्यु करार दे दिया जाता है, तो जो विक्टिम्स होते हैं उनको कहीं ना कहीं कंपेंसेशन देना होगा, उनको कहीं ना कहीं हर्जाना देना पड़ेगा। कहां से मिलेगा हर्जाना? हर्जाना मिलेगा स्टेट के डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड से, एसडीआरएफ से बेसिकली उनको हर्जाना देना पड़ेगा। परंतु पैसा तो चाहे एसडीआरएफ से जा रहा है, पर याद रखना कि ऑफिशियल ने क्या कहा, केंद्र सरकार बेसिकली इसके फेवर में नहीं है, है ना। It's not in favour, it as a death can be prevented through the awareness programme. कि भाई यहां पे तो सीधी सी बाढ़ आ गई तो कोई नहीं रोक सकता, पर बिजली तो बाहर आ रही है ना भाई, हर आदमी कम से कम अपने लिए छत तो ढूंढ सकता है, एक छत ढूंढ सकता है।
तो बस वही तो कह रहे हैं कि भाई तुम प्लीज भाग के चले जाओ। अगर ऐसे हजारों में आंकड़े है ये, हर एक आदमी को हम लाखों करोड़ों रुपए देने लगेंगे तो भारत सरकार का पैसा नहीं, एसडीआरएफ का पैसा जा रहा है, स्टेट डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड से जा रहा है। परंतु कहा जा रहा है जिस चीज को प्रिवेंट किया जा सकता है उस चीज के लिए तुम क्यों द्वार खोल रहे हो। उनका भी तर्क सही है। कल की तारीख में आप ही जैसे कोई सीनियर अधिकारीगण बैठ करके वहां पे वो ड्राफ्ट, वो नीति, वो नियमन निर्धारित कर रहे होंगे, राइट। सो आपको भी कहीं कहीं न कहीं कल इन्हीं के जूतों में पांव डाल करके देखना होगा कि क्यों ऐसा सरकार नहीं कर रही है। एथिक्स के अंदर यह एक क्रिएटिव और कंस्ट्रक्टिव केस स्टडीज भी बन सकती है। बन सकती है कि नहीं बन सकती? जल्दी से कमेंट करके बताओ आप मुझे, राइट। सो यहां पे इससे पहले भी कई बार डिजास्टर मैनेजमेंट पे प्रश्न आए। आंधी के दौरान आसमान में गड़गड़ाहट उत्पन्न होती है, क्यों होती है? इस पे प्रश्न आया था आपके पास में। ड्यूरिंग द थंडरस्टॉर्म, है ना, the thunder in the sky is produced, है ना, क्यों आया था आपके पास में? So here the answer is कि सर क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड जो है वो आपस में बादलों का मिलन होता है ना, द क्लाउड जो है वो टकराते हैं आपस में, इसके कारण होता है। और बेसिकली कि सर यहाँ पे वायलेंट अपवर्ड मूवमेंट होती है हवा की, है ना, तो जो हवाएं हैं वो कहीं ना कहीं ऊपर की तरफ उठ रही होती है ना, उनका क्या हो रहा है आपके पास में, the air is rising, convection current ऊपर की तरफ उठ रहा है, तो ऊपर उठती हवाएं कहीं ना कहीं बेसिकली क्या कॉज करती है, एक तरह का वॉर्टेक्स कॉज करती है, है ना, हवाएं आवाज कॉज करती है। एंड that is why जब भी <clears throat> थंडरस्टॉर्म आएगा, आंधियां आएगी, तब तो बेसिकली क्या होगा आपके पास में, हमें गरजना सुनने को मिलती है। क्या ये पॉइंट क्लियर है? क्या ये पॉइंट क्लियर है? Are we all clear on this? Indeed. So moving forward, हम बेसिकली यहां पे आते हैं इस आर्टिकल के ऊपर कि भारत दुनिया के उन पांच देशों में से हैं जहां बिजली गिरने से पूर्व चेतावनी प्रणाली दी जाती है। सपोज आप बैठे हुए हैं उत्तराखंड में, आप बैठे हुए यूपी में, आप लखनऊ में, आप हरियाणा में, आप बिहार में बैठे हुए, आपके एरिया में अगर मौसम खराब होने वाला है तो मौसम से पूर्व ही जानकारी दे दी जाएगी कि शाम को कहीं न कहीं बारिश हो सकती है, गरज हो सकती है, छींटे पड़ सकते हैं और बिजली भी गिर सकती है, संभल के रहो, घर में रहो, इस इस ड्यूरेशन के अंतर्गत। तो अगर आपके पास में पूर्वानुमान पांच से तीन घंटे के पहले दे दिया गया, शाम को छह बजे बिजली गिर सकती है, मैंने आपको एक बजे ही बता दिया दोपहर को, तो पांच घंटे तो सफिशिएंट है ना कहीं अपने लिए सेफ जगह ढूंढ लेने के लिए। अब तुम फिर भी लापरवाही होकर के है ना हथेली में जान लेकर के बेसिकली चल पड़े हो, भाई ये तो बेवकूफी है फिर आपके पास में। सो, आपदा जोखिम को कम करने के लिए एक सम्मेलन हुआ था आपके पास में, नेशनल प्लेटफॉर्म था एक, डिजास्टर रिस्क रिडक्शन कॉन्फ्रेंस हुआ था अभी हाल ही में। <coughs> उन्होंने क्या कहा कि frequency is highest in the north eastern state, सबसे ज्यादा जो है वेस्ट बंगाल, सिक्किम, झारखंड, उड़ीसा, बिहार, इन राज्यों में जो है बिजली ज्यादा गिरती, इनकी आवृत्ति सबसे ज्यादा है। नंबर ऑफ द डेथ जो है वो सबसे ज्यादा है वो आपके पास में एमपी, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मतलब सेंट्रल इंडिया वाला स्टेट आ गया, सेंट्रल इंडिया वाला स्टेट आ गया लगभग। तो नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज्यादा बिजली गिरती है पर मौतें कम है।
बिजली कम गिरती है सेंट्रल इंडिया में, पर मौतें ज्यादा है। रीजन क्या है? अवेयरनेस की कमी। लोग जो है बेसिकली बारिश ही तो है, भीगेंगे ही तो सही, बारिश है ना, गर्जना ही तो हो रही है, और वो जब तक उनके ऊपर या उनके किसी परिवार के मेंबर के ऊपर नहीं होती तब तक उनको बेसिकली क्या है, उनकी सीरियसनेस नहीं नजर आती। क्या आप भी इसमें क्लियर हैं? क्या आप इसमें क्लियर हैं? बिल्कुल राइट। सो यहां पे बिजली गिरती क्यों है, पहले तो हम थोड़ा सा ये समझ लेते हैं कि सर जब भी बादल बेसिकली बनते हैं बारिश के समय तो बादलों में आवेश उत्पन्न होता है, धनावेश ऋणावेश, है ना। Clouds have charge particles, positively charged and the negatively charged as well. So negatively charged and the positively charged particles जो होते हैं वो क्लाउड में लेयर बाय लेयर बेसिकली इस तरीके से देखने को मिलेंगे। फिर जमीन जो है हमारी वो भी कहीं ना कहीं बेसिकली उसमें भी आवेश होता है, उसमें भी कहीं ना कहीं चार्ज पार्टिकल्स होते हैं। अब बिजली कहां से कहां फ्लो होती है? बिजली बेसिकली क्या है, इलेक्ट्रॉन्स का, निगेटिव का बेसिकली जो है इलेक्ट्रॉन्स का बेसिकली फ्लो है, उसको बिजली कहा जाता है, इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। अब जो आवेश यहां पे इकट्ठा हुआ है वह आवेश इंस्टेबिलिटी कॉज करता है, अस्थिरता का बेसिकली कारक होता है। और नेचर जो है हर अस्थिरता को बेसिकली वापस समायोजित करने के लिए, मेंटेन करने की, स्टेबल करने की कोशिश करती है दोस्तों। अतएव यहां जो देखा जा सकता है कि जो चार्ज क्रिएट होगा ना, वो हाथों हाथ बेसिकली धरातल पे, किसी पेड़ पे, किसी बिल्डिंग पे, किसी जमीन पे आकर के टकराने की कोशिश करता जाता है, और इसी को बेसिकली क्या कहा जाता है, बिजली का गिरना। इसी को क्या कहा जाता है, बिजली का गिरना कहा जाता है। सो डेफिनेशन क्या है, क्या है परिभाषा है आपकी, क्यों बिजली गिरती है, right? What is the definition? Sir एक इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज देखा जा सकता है, है ना, when there is an imbalance between the storm cloud and the earth. तो जो बादल हैं और पृथ्वी है उसके बीच में एक डिस्चार्ज, बादलों से धरती के बीच में इलेक्ट्रिसिटी का जो डिस्चार्ज देखा जाता है उसी को क्या कहा जाता है आपके पास में, विद्युत निर्वहन कहा जाता है। विद्युत निर्वहन, इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज कहा जाता है। तो वो जब तूफानी बादल पृथ्वी के बीच भीतर असंतुलन होता है तो बादलों के बीच भी हो सकता है कई बार कि सर ये एक क्लाउड है, है ना, और एक ये क्लाउड है, तो दो क्लाउड के बीच में भी बेसिकली क्या हो सकता है आपके पास में बिजली के सर यहां चार्ज ज्यादा यहां चार्ज कम है, तो दो चार्ज के बीच में भी, है ना, दो चार्ज पार्टिकल्स के बीच में भी बेसिकली क्या हो सकता है, यहां लगातार धनावेश ऋणावेश का आदान प्रदान हो सकता है, चार्ज पार्टिकल्स ट्रांसफर हो सकते हैं, बिजली ट्रांसफर हो सकती है। और वो हमारे लिए खाली आ, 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 क्या कहते हैं अपन लोग, कैसे आकाशवाणी कह दो या <laughs> या फिर मैं क्या कह दूं कि सर एक तरीके की बादलों के बीच में जो बेसिकली बिजली चलती है वो बेसिकली हमारे लिए एक तरह क्या है, हानि रहित है, it is harmless for us, है ना। इसको बेसिकली हम इंटर क्लाउड लाइटनिंग भी कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं? इंटर क्लाउड लाइटनिंग भी बेसिकली दोस्तों कहते हैं। परंतु हमारे लिए खतरनाक कौन सी चीज है? हमारे लिए खतरनाक कौन सी चीज है? हमारे लिए खतरनाक चीज है क्लाउड टू ग्राउंड लाइटनिंग, कि वह बिजली जो बादलों से जमीन पे गिरती है, आसमान से जमीन पे गिरती है, क्लाउड से ग्राउंड पे गिरती है, वह सबसे खतरनाक है। इसके कारण हाई इलेक्ट्रिक वोल्टेज का फ्लो होता है, एक पाइप बनता है, एक पिलर बनता है। और ये जो अभी तुमको दिख रही है ना ये लाइंस, ये लाइंस क्या है? एक पिलर है, एक पाथ है, एक तार जैसी स्ट्रक्चर है, जिसके माध्यम से धनावेश ऋणावेश लगातार बेसिकली क्लाउड से, क्लाउड से जमीन पे, ग्राउंड पे पहुंच रहे हैं। इसको याद रख सकते हैं, बिल्कुल यह याद रख सकते हैं। सो, इसके कारण होगा क्या कि सर हाई इलेक्ट्रिक वोल्टेज जहां भी पहुंचेगा, और ये वोल्टेज कम नहीं है, ये वोल्टेज कई लाख वॉट का वोल्टेज होता है, और इसमें टेम्परेचर कितना होता है? तीन हजार, चार हजार डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर होता है। इसको याद रखा जा सकता है आपके पास में, राइट। सो इसके कारण इलेक्ट्रोक्यूशन हो सकता है, इससे बिजली का झटका भी लग सकता है। और सोचो एक आम आदमी को अगर हजार वॉट का झटका लग गया हो तो मर जाए, ये तो पांच हजार दस हजार वॉट का झटका है, बचेगा क्या वो आदमी? No sir, not at all possible. इसके हॉटस्पॉट्स कहां हैं? सबसे ज्यादा यह Asia, South America, North America, Australia और अफ्रीका में होती है। मतलब लगभग लगभग सारे ही कॉन्टिनेंट इसने बता दिए, सारे ही महाद्वीपों में बेसिकली यह घटनाएं होती हुई नजर आ रही है आपके पास में। I hope you make this point clear. तो लाइटनिंग में बेसिकली कितने डिग्री तापमान होता है पता है तुम्हें? सत्ताईस हजार डिग्री सेल्सियस तापमान होता है। कितना डिग्री? सत्ताईस हजार डिग्री सेल्सियस यहां पे तापमान देखने को मिलता है। भयंकर लेवल की गर्मी सर, है ना, कि सर किसी भी चीज को एवेपोराइज कर दे, वाष्पीकृत कर दे, रास्ते में कोई भी चीज आई हो ना उसको यूं भाप बना के उड़ा दे, ठीक है ना। सो जब भी लाइटनिंग, जब भी बिजली गिरती है, it makes a hole in the air. तो जो हवा होती है ना, उस हवा में वह एक होल कॉज करती है। उस होल को बेसिकली हम लोग क्या कहते हैं? चैनल। तो जो ये तुम बेसिकली पीछे देख रहे हो ना कि सर ये, ये बिजली सा बह रहा है, ये एक तरह का स्तंभ है, है ना, ये एक तरह की चैनल है। और इस लाइटनिंग चैनल से आवेश, चार्ज पार्टिकल्स का बादलों से सतह पे, ग्राउंड पे ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। अब जैसे कितना आवेश था, सपोज यहां पे जो आवेश था, जो भी चार्ज पार्टिकल्स थे वो जमीन में चले गए, लाइट थी, बिजली थी, वो जमीन में चली गई है सर, ओके फाइन, समझ में आ गया गुरुजी, ठीक है ना। अब क्या होगा कि सर जो ये, ये कहीं ना कहीं चैनल बना था, अब ये खत्म होगा, अब ये कोलैप्स होगा। और जब भी ये चैनल कोलैप्स होता है ना, तो सोचो सर आपके पास में हजारों वॉट की बिजली, सत्ताईस हजार डिग्री सेल्सियस तक का तापमान, मिली सेकेंड में बेसिकली जो है इतना भयंकर चार्ज पार्टिकल धरती के अंदर आ गया, और वह जो बेसिकली आपके पास में लाइटनिंग का चैनल बना है वो कोलैप्स होता है। जब भी ये कोलैप्स होता है मतलब ये हट जाता है, खत्म हो जाता है, टूट जाता है, है ना, एक साउंड सुनाई देता है, उस साउंड को हम थंडर कहते हैं। तो पता चला तुम्हें थंडर क्या होता है? थंडर क्या होता है समझ में आया? अब अरे भाई थंडर और लाइटनिंग में फर्क समझ में आया? लाइटनिंग जो प्रकाश दिखा, थंडर के सर वो एक प्रकाश का स्तंभ, वो जो एक चैनल था वो जब हट जाता है, वो खत्म हो जाता है, तो लास्ट में जाते हुए वो एक आवाज करता है, उसको बेसिकली हम कहते हैं ओके ये बिजली का गड़गड़ाना हुआ, गरजना हुआ, है ना, ये याद रख सकते हैं। Do we understand that? क्या ये सारी चीजें याद रहेगी अब सभी विद्यार्थियों को? क्या अच्छे से समझ में आया? क्या अच्छे से समझ में आया ये सारी चीजें आपको? बिल्कुल आई होगी। सो लाइटनिंग कैसे होती है कि चार्ज पार्टिकल्स का एक्सचेंज होता है क्लाउड्स और जमीन के बीच में। हमारे लिए ये खतरनाक चीज है, है ना। और जब ये होता है तो कई लोग मारे जाते हैं, कई पशु मारे जाते हैं, कई नुकसान होता है, और हम कहते हैं सर इसको प्राकृतिक आपदा मानो। हाँ माना प्रकृति जनित है, हमारे कंट्रोल में नहीं, मानव जनित नहीं हो सकता, परंतु सरकार कह रही है इससे बचा जा सकता है, कई तरीके हैं बचने के, तो हम इसको नेचुरल डिजास्टर्स में नहीं रखने वाले हैं, नेचुरल डिजास्टर्स में नहीं रखने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। अच्छा, ये आपका आर्टिकल हो गया, इसके पीछे का तथ्य क्या थे वो तथ्य भी जान लिया हमने, है ना। अब मेरे को बेसिकली यहां पे क्या करने वाले हो आप, एक शॉर्ट नोट लिख के देने वाले हो। शॉर्ट नोट किसके ऊपर है आपका? शॉर्ट नोट रहने वाला है एन डी आर एफ और एस डी आर एफ, है ना, इसके ऊपर शॉर्ट नोट लिखोगे, गूगल करोगे अच्छे से शॉर्ट नोट लिखोगे। दो कदम मैं चल रहा हूं, एक कदम आप चलोगे और हम सब जीतेंगे साथ में मिलके, ठीक है, ये याद रख सकते हैं। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और अब इस लाइटनिंग के बाद में जो नेक्स्ट टॉपिक है तीसरा, कि सर हमारा यूनाइटेड किंगडम जो है, यूके जिसको कहा जाता है, उसने बेसिकली अभी क्या है, trans Pacific trading bloc join किया है। ट्रांस पैसिफिक क्या कि पैसिफिक जो है आपका प्रशांत महासागर जो है सबसे बड़ा महासागर, सबसे बड़ा ओशियन कहा जाता है पृथ्वी का। तो इस पैसिफिक के चारों तरफ जितने भी बेसिकली देश है वह एक दूसरे के साथ में कहीं ना कहीं मुक्त व्यापार समझौता करने की कोशिश कर रहे हैं। वो ये चाह रहे हैं कि हम दोनों के बीच में अनवरत, अनहिंडर्ड, अनरेस्ट्रिक्टेड ट्रेड हो, गुड्स की, सर्विसेज की, वस्तुओं की, सेवाओं की। भारत को भी बेसिकली बोला गया कि आओ ज्वाइन करो, भारत ने बोला नहीं करेंगे क्योंकि यह हमारे व्यापार और हमारी रणनीति के लिए, हमारी अर्थव्यवस्था के लिए घातक सिद्ध हो सकता है। यूके जो कि बेसिकली अभी यूरोपियन यूनियन से निकलता है ब्रेग्जिट के माध्यम से। ब्रेग्जिट पता होगा, Britain exit from European Union. तो यूरोपियन यूनियन ईयू से ब्रिटेन कहीं अलग हो गया। अब वह अपनी ट्रेड को डाइवर्सिफाई करना चाह रहा है, वह कहीं ना कहीं विस्तार चाह रहा है कि सर मेरे लिए नया बाजार खुले, मेरे लिए नए अवसर खुले, है ना, जिससे मैं भी थोड़ा रोकड़ा पैसा कमाऊं। तो अभी इन्होंने क्या किया है कि अमेरिका की लीडरशिप के अंदर बेसिकली एक ऑलरेडी जो है बहुत ही विशाल लेवल का एक जो है वर्ल्ड लेवल पे बेसिकली ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप चल रही है, ठीक है ना, जिसको बेसिकली ये यहाँ पे कह रहे हैं ट्रांस पैसिफिक ट्रेडिंग ब्लॉक। तो यहाँ पे अंतरराष्ट्रीय संगठन में इसको पढ़ा जा सकता है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में इसको पढ़ा जा सकता है आपके पास में, ठीक है ना। सो औपचारिक रूप से एक प्रमुख इंडो पैसिफिक ब्लॉक में शामिल होने के लिए संधि पर हस्ताक्षर करने के बाद ब्रिटेन ने रविवार को ब्रेग्जिट के बाद से अपना सबसे बड़ा व्यापार समझौता माना है। तो जो ये ब्रिटेन से बेसिकली जो ये महोदया है जिन्होंने बेसिकली साइन किया ब्रिटेन के बिहाफ पे कि अभी सबसे बड़ी ट्रेड डील की है इन्होंने, है ना, यूके की गवर्नमेंट ने ब्रेग्जिट के बाद से, किसके साथ में, इंडो पैसिफिक ब्लॉक को इन्होंने ज्वाइन किया। तो क्या है ये, इसको कहा जाता है दोस्तों ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप। इस पे आप आज आज आपको क्या लिखना है, एक शॉर्ट नोट लिखना है, शॉर्ट नोट लिखना है, ये एक आज आपका होमवर्क है। आज ये आपका क्या है दोस्तों, एक होमवर्क है आपके पास में। अब ट्रांस पैसिफिक क्या है सर, ये प्रशांत महासागर जो है इसके चारों तरफ आप उठ करके देखने की कोशिश करेंगे, कनाडा रहा, यूएसए रहा, पेरू है, चिली है, मैक्सिको है, Japan, Vietnam, Brunei, Malaysia, Singapore, Australia और न्यूजीलैंड, यह देश तो जुड़े हुए ही थे, यह देश तो जुड़े हुए ही थे आपके पास में। इसके अलावा अब यूके और इसके अलावा अब और कौन जुड़ा है आपके पास में, यूनाइटेड किंगडम, वह और देश जुड़ा है कि UK formally signs the trans Pacific trading bloc, और यहां पे ये डील हुई है इनकी। और इसको कहीं ना कहीं शॉर्ट फॉर्म में क्या लिखा जाता है, इसको शॉर्ट फॉर्म में बेसिकली लिखा जाता है C T C P T P P, comprehensive and progressive. Comprehensive मतलब इंक्लूडिंग ऑल, सभी जिसमें समाकित हो, सभी जिसमें समावेशित हो, एंड प्रोग्रेसिव, प्रोग्रेसिव मतलब जिसमें हमारा और आपका सबका बेसिकली कहीं ना कहीं क्या है आपके पास में विकास संभव हो पाए। और यह एक एग्रीमेंट है ट्रांस पैसिफिक, पैसिफिक के आर पर, मतलब पैसिफिक के चारों तरफ के बेसिकली देश जो है इसमें इन्वॉल्व है, ठीक है ना। अब यहां पे ये सारी चीजें क्लियर हो गई। अच्छा, ये साइन कहां हुआ प्रोटोकॉल आपके पास में, ये साइन हुआ अभी न्यूजीलैंड में, इसकी एक मीटिंग हुई थी अभी। Yes, Pacific ring of fire is very different, ये ट्रांस पैसिफिक है, यहाँ पे शब्द ट्रांस पैसिफिक यूज करना है, राइट। यहाँ पे कौन सा शब्द यूज करेंगे बच्चा, ट्रांस पैसिफिक शब्दों को यूज करने वाले हैं। Are we all clear? Are we all clear with this? Indeed we are. तो ऐसा ही एक प्रश्न 2016 में पूछा गया था ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप से संबंधित, है ना, कि it is an agreement among all the Pacific Rim countries except China and Russia. बिल्कुल सही था आपके पास में। क्या यह सही स्टेटमेंट है आपके पास में? To give yes. So it is strategic alliance for the purpose of the security only. तो यहां पे जो ये ओनली शब्द आया ना, ये मरा दिया अपन को, है ना, क्योंकि ये कॉम्प्रिहेंसिव है, और जो भी शब्द कॉम्प्रिहेंसिव है, कॉम्प्रिहेंसिव का क्या मतलब, हम कहते हैं ना कि sir comprehensive GS course, comprehensive UPSC class का क्या मतलब हुआ, उसमें प्री मेंस इंटरव्यू करंट सब इन्वॉल्व है, वो कॉम्प्रिहेंसिव मतलब कोई डायमेंशन कोई आयाम नहीं छोड़ा। तो अब ये कह रहा है कि ये तो खाली सुरक्षा के दृष्टिकोण से नहीं गुरुजी, तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया था। तो यहाँ पे चीन और रूस को छोड़ा गया, यहाँ पे ये जो यहाँ पे रूस है और ये यहाँ पे चीन है, इन दो को छोड़ा गया, बाकी तमाम देशों को जो है आपके पास में परिप्रशांत क्षेत्र में, ट्रांस पैसिफिक क्षेत्र में इन्वॉल्व किया गया था, इन्वॉल्व किया गया था आपके पास में, राइट।
ऐसे ही और प्रश्न आएंगे आपके पास में, तैयार रहिएगा कि व्यापार सचिव ने न्यूजीलैंड में ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप सीपीटीपीपी के व्यापक प्रगतिशील समझौते पे सदस्यता संधि पर हस्ताक्षर किए। अब यूके को 2018 में बनने के बाद से इस ब्लॉक में शामिल होने का पहला सदस्य और पहला यूरोपियन यूनियन, पहला यूरोपीय राष्ट्र माना गया। तो पहला European country, it is the first European country to join it, सबसे पहले तो यह याद रख लेना। और यह ब्लॉक बना कब है? 2018 के अंदर बना है। सो अ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, है ना। ये ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप है क्या? एक तरह का मुक्त व्यापार सौदा है, कि एक तरह का मुक्त व्यापार सौदा है। मतलब सर कोई अपने बीच में क्या नहीं है, बॉर्डर्स नहीं है, कोई टैरिफ्स नहीं है, हमेशा एक rule based transparency based structure होगी। अमेरिका व्यापार नहीं रोक सकता किसी दूसरे देश का, और कोई दूसरे देश अमेरिका का व्यापार नहीं रोक सकते। इस ब्लॉक में जितने भी आएंगे, इस पार्टनरशिप में जितने भी देश आएंगे, वो सब एक तरीके से आपके सामने अच्छा खासा कॉम्प्रिहेंसिव व्यापार कर पाएंगे। 8 मार्च 2018 को कहीं न कहीं सैंटियागो चिली के अंदर जो है 11 देशों ने इसको साइन किया गया। याद रखेंगे अमित, इसको याद रखो बेटा, इसको याद रखो। वर्ष 2018 में सैंटियागो चिली के अंतर्गत बेसिकली इसको हस्ताक्षर करके ये जो है एग्रीमेंट जो है वह लागू करवाया गया था। इसको याद रखेंगे बिल्कुल। सो ये रहा चिली, चिली यहां पे है सैंटियागो, ठीक है ना। वर्ष 2018 से बेसिकली यहां पे इन सब देशों ने चालू किया। 11 देश थे शुरुआत में, अब कहीं न कहीं यूके भी इसके साथ में जुड़ रहा है। कौन जुड़ रहा है आपका? यूके भी। तो कौन कौन से देश हैं इसको लिख सकते हैं आप लोग। सिग्नेटरी कौन कौन से कंट्रीज हैं? कनाडा, कनाडा है आपके पास में इसके अंदर। और कौन है आपके पास में? मैक्सिको, नॉर्थ और साउथ अमेरिका के बीच में है मैक्सिको, फिर है पेरू और चिली। तो चार तो ये देश आ गए। फिर सर ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड पास पास वाले आ गए, 4 और 2 6। फिर सर एक जापान 7, फिर आपके पास में वियतनाम, मलेशिया, सिंगापुर और ब्रुनेई। तो वियतनाम, मलेशिया, सिंगापुर और ब्रुनेई, यह बेसिकली साउथ ईस्ट एशिया की चार कंट्रियों की, भारत को भी बाहर था, भारत ने मना कर दिया। अब इसमें एप्लीकेंट कौन कौन है जिन्होंने एप्लीकेशन लगा रखी है कि माई बाप मुझे भी ले लो। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और 11, 11 देश तो मूल है। अमेरिका इसमें नहीं है, यूएसए इसमें नहीं है। यूएसए था क्योंकि ये टीपीपी पार्टनरशिप लाने वाला ही अमेरिका ही था, पर अमेरिका के एक प्रेसिडेंट हुए डोनाल्ड ट्रंप, है ना। <laughs> तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने पैसिफिक आपके पास में पेरिस क्लाइमेट डील से, है ना, और जेसीपीओए जो अफगानिस्तान की डील थी उससे, इराक की डील थी, इराक न्यूक्लियर डील जिसको कहा गया उससे, और टीपीपी से अमेरिका को बाहर निकाल दिया कि सर ये हमारे फायदेमंद नहीं, इससे बाहर निकलो, इससे बेसिकली हमारा व्यापार कमजोर होगा। तो शुरुआत में अमेरिका था पर अमेरिका हट गया।
जैसे 2018 के अंदर बेसिकली कौन थे, ट्रंप थे प्रेसिडेंट, तो उन्होंने बेसिकली साइन नहीं किया इसके ऊपर। तो अभी अमेरिका है नहीं, हो सकता है फ्यूचर में ज्वाइन करे अमेरिका इसको। सो अभी वर्तमान में बेसिकली जो है यूके ने भी इसको अप्लाई किया था और 16 जुलाई को बेसिकली इसने ज्वाइन कर दिया है। क्या आज तारीख क्या है, 17, कल शाम को बेसिकली यहां पे साइन किया गया। इसको याद रख सकते हैं, ये याद रखेंगे, कल शाम को इसको साइन किया गया। तो कौन कौन सी कंट्रीज है याद रखेंगे, चाइना और रशिया को बेसिकली इसमें से छोड़ा गया, क्योंकि चाइना और रशिया बेसिकली दोनों ही कैसी कंट्रीज है अपने आप में, है ना, बहुत ही जबरदस्त वे में ये एंटी डंपिंग करती है ना, तो बहुत ही ज्यादा ये मार्केट को अब्यूज करते हैं। आपके यहाँ पे बेसिकली बहुत ज्यादा मार्केट में क्या करते हैं, डिसरप्शन कॉज कर देते हैं, है ना, ट्रेड वॉर जिसको कहते हैं। तो वो देख करके छोटे छोटे देश हैं ये तो बेचारे, ये बोले सर हमको बर्बाद नहीं होना है, हम्म? तो बोले चाइना और रशिया को दूर रखो, अमेरिका खुद दूर हो गया। तो अब कहीं ना कहीं यूके कह रहा है कि मैं इनका एज अ लीडर एमर्ज होना चाहता हूं। कौन आ रहा है, यूके। यूके जो है कहीं ना कहीं अगर इसको ज्वाइन करेगा तो इसको काफी फायदा है और भविष्य में हो सकता है इसकी लीडरशिप भी जो है वह इसको ज्वाइन कर सकता है, ठीक है ना। सो, कई सारे ऐसे जो हैं व्यापार समझौते हुए हैं, ट्रेडिंग ब्लॉक है, जैसे रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन है ना, जैसे ASEAN association of South East Asian nation. याद करो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि आसियान के इंडोनेशिया से भारत के अंदर काफी सोना जो है वह भेजा जा रहा है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, मुक्त व्यापार समझौते के अंतर्गत भारत ने रोक दिया था उसको, ठीक है ना। फिर आपके पास में है सीटीपीपीपी, है ना, इसका क्या मतलब है आपके पास में, comprehensive and progressive trans Pacific partnership. इसमें भी काफी सारे देश हैं, उसके साथ में ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड है और ब्रुनोई, मलेशिया, सिंगापुर, वियतनाम है। तो कई सारी कंट्रीज इन ट्रेड ब्लॉक्स को आपको मेमोराइज करना है। एटलीस्ट आपको सारे के सारे जो मेंबर हैं, है ना, <clears throat> comprehensive and progressive trans Pacific partnership, इसके सारे के सारे मेंबर्स आपको याद करने हैं। ये आपका शॉर्ट नोट, ये आपका शॉर्ट नोट है दोस्तों। अब ज्वाइन किसने किया है कि सर यूके ने ज्वाइन किया है। लेटेस्ट मेंबर कौन है, ट्वेल्थ मेंबर कौन है, बारहवां देश सदस्य जो इसका बना है वह है यूके, यूनाइटेड किंगडम इसको कहा जा सकता है। तो इसकी परिस्थितियों के अनुसार बेसिकली हमको पता होना चाहिए कि सर यह भी अटलांटिक ओशन से बाउंड्री लगा रहा है आपके पास में यहाँ पे, है ना, और इसके आसपास में अगर देखा जाए तो ये नॉर्थ सी रहा आपका, ठीक है ना, और यहाँ पे आयरिश सी बीच में देखने को मिलेगा, ये केल्टिक सी, नीचे इंग्लिश चैनल है आपके पास में, है ना। सो ये तमाम जो आपके पास में मैपिंग से रिलेटेड चीजें हैं वह याद रखनी रहेगी आपके पास में, वह याद रखनी रहेगी। अब एक शब्द आता है कि सर एक होता है ग्रेट ब्रिटेन, एक होता है यूनाइटेड किंगडम, और कहीं लिखा आता है ब्रिटिश आइल्स। ये क्या मतलब है सर? ये जितने भी द्वीप है ना, इन सारे द्वीपों को कंटिन्यूअसली मिला करके हम कह सकते हैं ब्रिटिश आइल्स। क्या है ये? ब्रिटिश आइल्स। क्या कहा जाएगा? ब्रिटिश आइल्स कहा जाएगा आपके पास में। अब इसमें से मैं अगर कहीं ना कहीं यह मेरा वाला एक छोटा सा देश है आपके पास में, जिसको मैं क्या कहता हूं, <clears throat> साउथ, यस, इसके अंदर जो है आपके पास में कौन कौन से, आयरलैंड, ये कौन सी कंट्री है आपके पास में, आयरलैंड।
ठीक है ना। तो आयरलैंड को अगर हटा दूं आपके पास में तो ये पूरा है यूके, है ना। इसके अंदर बेसिकली ये नॉर्थ आयरलैंड है आपके पास में, स्कॉटलैंड है, इंग्लैंड है, वेल्स है और नॉर्थ आयरलैंड है। तो इन चारों का बेसिकली जो समागम है वो यूके कहलाता है। और ग्रेट ब्रिटेन में क्या था कि सर ग्रेट ब्रिटेन में जो है हम यहां पे ये नॉर्थ आयरलैंड नहीं ले रहे, सो यहां पे ये आयरलैंड और इसके नॉर्थ में नॉर्थ आयरलैंड, ये अलग कर दो तो अब बना ग्रेट ब्रिटेन है ये आपके पास में, इसको याद रखेंगे। तो ग्रेट ब्रिटेन से भी बड़ा है यूनाइटेड किंगडम, क्यों? क्योंकि इसमें नॉर्थ आयरलैंड भी जुड़ा हुआ है। अगर इसमें मैं कहीं ना कहीं आयरलैंड देश को भी, आयरलैंड देश जो ये नीचे वाला है इसको भी अगर शामिल कर लूं तो टोटल मेरे पास में जो है वो क्या बन जाएगा, ब्रिटिश आइल्स बन जाएगा इसके अंदर, ठीक है। यह याद रख सकते हैं। क्या हम इसको याद रख सकते हैं? Easily it is quite doable, है ना। मैपिंग सीरीज है हमारी, बिल्कुल अच्छे से हो गई है अफसाना बेटा, अमरीन बिल्कुल हो गया आपके पास में <coughs> बिल्कुल। तो नोट्स के ऊपर क्या आवश्यकता है, कैसे पढ़ना है, मैं सारी चीजें अभी आपको समग्र बताता हूं इस क्लास के अंत में। पहले ये क्लास का डिस्कशन खत्म कर देते हैं, राइट। सो ब्रिटिश आइल्स क्या है आपके पास में, क्या है यूके, क्या है आपके पास में ग्रेट ब्रिटेन, ये आपको समझ में आ गया, ऐसी मैं आ, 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 आशा रखता हूं आप सबसे। अब अगला आर्टिकल है कि इराक के पीएम जो है काफी समय बाद में जो है युद्ध के बाद में इराक के प्रधानमंत्री दमस्कस की पहली यात्रा पे आए। सो, सीरिया युद्ध जो सीरिया के अंदर काफी समय से बेसिकली जो है एक गृह युद्ध सी परिस्थितियां, दो तबके वहां भी बने हुए और आपस में लड़ रहे हैं वो, एक को यूके सपोर्ट, एक को जो है यूएसए सपोर्ट कर रहा है तो एक को रशिया सपोर्ट कर रहा है, ठीक है ना। अब यहां पे हम मैपिंग के दृष्टिकोण से पढ़ेंगे क्योंकि इसके मिडिल ईस्ट के बीच की जो घटनाएं हैं, है ना, जो ये मध्य जो है आपके पास में एशिया वाली जो ये घटनाएं हैं, यह काफी इस तरीके से जो घटनाएं हैं कि इनमें जो जियो स्ट्रेटेजिक एंगल भारत का सर्व करता है बस उतना सा पढ़ना है आपको। यूपीएससी ज्यादा कंट्रोवर्शियल चीजें नहीं पूछती कि उस देश और उस देश के बीच में क्या परेशानी चल रही है, नो, अभी तक तो हिस्ट्री रही नहीं है, देखते हैं आगे का, ठीक है ना। तो यह है आपका देश इराक, इसकी राजधानी बगदाद, ये सीरिया, इसकी राजधानी दमस्कस। सीरिया जो है आपके पास में आप देख पा रहे होंगे भूमध्य सागर मेडिटेरेनियन सी से बेसिकली कनेक्टेड है, ऊपर यह टर्की से कनेक्टेड देखने को मिलेगा, इधर यह ईरान से भी कनेक्टेड आपको देखने को मिल रहा है इराक, ठीक है। ये काफी सारी चीजें हैं। अच्छा, नीचे जो है ये जॉर्डन से बाउंड्री लगाता है और यहाँ पे यह इसराइल से बाउंड्री भी लगाता है। यहाँ पे आपका पीछे आ गया देश सिप्रस, बेरूत एंड ऑल, ठीक है। तो अब इराकी प्रधानमंत्री मोहम्मद सिया अल सुदानी जो है यहाँ पे सीरिया की आधिकारिक यात्रा पे आए हैं। 2011 में सीरिया युद्ध शुरू होने के बाद किसी इराकी प्रधानमंत्री की एक पहली यात्रा। तो पिछले 2011 से लेकर के बेसिकली ये युद्ध चल रहा है, अभी तक भी यह युद्ध चल रहा है, गत 12 वर्षों से बेसिकली यह युद्ध चल रहा है। सर जो आप डेली न्यूज एनालिसिस करते हैं, टेलीग्राम पीडीएफ देते हैं, उसके नोट्स मेकिंग करना इंपॉर्टेंट है, अगर चाहें तो करें, otherwise at least short notes बना लो। एटलीस्ट क्या बना लो, आप एक आप शॉर्ट नोट्स की डायरी बना लो, है ना। जैसे आपके पास में कोई भी छोटी मोटी डायरी हो सकती है, जैसे मेरी ये डायरी है, मैं ये नोट्स बनाने से पहले क्या करता हूं, एक डायरी रखता हूं। अगर मैं हिंदी माध्यम का हूं तो हिंदी में पांच लाइन लिखूंगा, अगर इंग्लिश माध्यम का हूं तो मैं इंग्लिश में पांच लाइन लिखने वाला हूं, छोटे छोटे से बेसिकली, है ना।
छोटे छोटे से बेसिकली अपने नोट्स लिख सकते हैं। जैसे <clears throat> यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं, can you see that, can you just see that, 23 मई के ये नोट्स हैं, बहुत ही बेसिक हैं। मतलब एक आर्टिकल से क्या लिया अपन ने, from every article mission innovation दिख रहा होगा, क्लीन एनर्जी मिनिस्ट्रियल दिख रहा होगा, हम्म, फिर आपके पास में यहाँ पे छत्रपति शिवाजी टर्मिनस बिल्डिंग, अष्टपद्यट्टम, राजा राम मोहन रॉय, तो ये सारी चीजें क्या है, यहाँ पे पांच पांच छह छह लाइंस आप जरूर लिखें। और बिलीव मी और नॉट, डेली का एक पेज, पूरे साल के 300 पेज बनेंगे, एक न्यूज़पेपर की बुकलेट है ये आपकी, है ना। ये मुख्य परीक्षा में खजाना है डेटा का, इंटरव्यू से पहले आपकी अवेयरनेस का सोर्स है ये, और प्रारंभिक परीक्षा के अंदर अमृत के तुल्य है ये नोटबुक आपकी। खुद की हैंडराइटिंग सबसे श्रेष्ठ। आप पूरे नोट्स एज इट इज मत लिखिए, पर कुछ तो निकालिए उसमें से, शॉर्ट नोट्स तो निकालिए, ठीक है। शॉर्ट नोट्स निकालेंगे आप सभी, यस और नो? सभी लिखेंगे शॉर्ट नोट्स, है ना। हर, हर आर्टिकल से बेसिकली बच्चा हमको क्या लिखना है, पांच पांच सात सात दस दस लाइन, जितना आप लिख सकते हैं, जितना आप उससे उठा सके वह ध्यान रखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलो, सो यह एक सिंपल सी न्यूज है, बस इसको मैपिंग के दृष्टिकोण से पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे कई बार आ रहा है कि 2018 में प्रश्न आया था कौन सा टाउन जो है वो कहाँ पे, किस देश में, तो सीरिया में एलिपो है क्या, किरकुक कहाँ है, मोसुल कहाँ है, है ना, मज़ार शरीफ वगैरह कहाँ है। तो इस तरीके के प्रश्न आपके पास में आते रहे हैं, है ना। तो एलिपो कहाँ है, एलिपो सीरिया के अंतर्गत है, और मज़ार शरीफ जो है वह अफगानिस्तान के अंतर्गत है, ठीक है ना। सो इस तरीके के आपके पास में प्रश्न आए हैं लोकेशन से रिलेटेड। तो इसमें आपको मैपिंग बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करने वाला, मैपिंग जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करने वाला दोस्तों। चलो <clears throat> ये सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए। इराक यहाँ पे सीरिया से हैं, टर्की से हैं, इधर ईरान से हैं, जॉर्डन और सऊदी अरेबिया से ये बाउंड्री लगाता है। राजधानी इसकी बगदाद है। अगर मैं आपके पास में बगदाद की बात करूं तो यह बेसिकली किस नदी के किनारे पे है? यह टिग्रिस नदी के किनारे पे। मोसुल जो है वह बेसिकली आपके इराक की एक सिटी का नाम है आपके पास में। फिर यूफ्रेटस नदी देखो, यूफ्रेटस नदी जो है सीरिया से होते हुए बेसिकली इराक में बहते हुए बेसिकली कहां जा रही है? वह वह जा रही है आपकी पर्शियन गल्फ में, पर्शिया की खाड़ी में, पर्शियन गल्फ में, पर्शिया की खाड़ी के अंतर्गत। ठीक है, क्या ये पॉइंटर क्लियर है? क्या मेरे विद्यार्थियों ने यह डायग्राम्स बनाए? अगर नहीं तो कम से कम फ्लो चार्ट की फॉर्मेट में लिख लो बच्चा। ठीक है, चल आज का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक 5 स्टार में इसको बेसिकली कह सकता हूं, है ना, और पूरी चांस है कि यह पूछा जाएगा। लगातार हम सभी ने बेसिकली जो है आ, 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 वैश्विक तापन या ग्लोबल वार्मिंग तो पढ़ी ही है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण हमारा जो है बेसिकली जनमानस का जीवन तो अस्त व्यस्त हो ही रहा है, जलवायु भी परिवर्तित हो रही है, राइट।
<clears throat> बिल्कुल, इन सभी की पीडीएफ आपको कहां मिलेगी, आप एक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। मेरा नाम है Jagdish Jangid, just type it on Telegram, Jagdish Jangid, J A N Jangid sir, है ना, तो यहां पे आपको मिल जाएगी पीडीएफ, है ना, ठीक है। <clears throat> बिल्कुल शुरुआत में सारे नोट्स इंपॉर्टेंट लगेंगे, जैसे अगर आप नए स्टूडेंट्स और ये कोरल ब्लीचिंग का ये आर्टिकल पढ़ रहे हो ना, पूरा इंपॉर्टेंट लगेगा कि यार ये सभी इंपॉर्टेंट है अपने लिए तो। परंतु बच्चा मैं खाली इतना सा कहने की कोशिश कर रहा हूं आपको, सारी चीजें महत्वपूर्ण हैं, उनमें से कुछ चीजें निकालनी आनी चाहिए। यूपीएससी क्या, सब कुछ का कुछ कुछ और कुछ कुछ का सब कुछ, है ना। तो जर्नलिस्ट हो आप, यू आर अ जर्नलिस्ट, आपको स्पेशलाइजेशन नहीं प्राप्त करना है। सिलेबस में सीधा लिखा है विदाउट अ स्पेशलाइजिंग नॉलेज, है ना, आपको कहीं स्पेशलिस्ट का नॉलेज नहीं चाहिए वहां पे, ज्योग्राफी, पॉलिटी, एनवायरमेंट, इकोनॉमिक है, जनरल नॉलेज और उससे एक स्टेप बेहतर, ठीक है, इसको याद रखेंगे। चलो, सो कोरल ब्लीचिंग क्या है, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। जनरली अगर हम देखने की कोशिश करें तो इसको पर्यावरण प्रदूषण या फिर एनवायरमेंटल पॉल्यूशन डिग्रेडेशन के जीएस पेपर थ्री के अकॉर्डिंग कंटेक्स्ट में हम पढ़ सकते हैं। दुनिया भर में रिकॉर्ड तापमान से इंसानों के समेत जानवरों का भी मुश्किल बेसिकली होता जा रहा है, है ना। और प्रवाल बेसिकली इसका एक एग्जाम्पल है, क्योंकि प्रवाल जो है इसको इंग्लिश में कहा जाता है कॉरल्स। कॉरल एक बेसिकली बहुत ही वल्नरेबल और बहुत ही कमजोर बेसिकली जो है एक यहाँ पे स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। और जब उनके आसपास का पानी भी गर्म हो जाता है, ग्लोबल वार्मिंग से विश्व का तापमान बढ़ गया, तो पानी क्या चीज है, पानी भी गर्म होगा आपके पास में, और वो पानी गर्म हो गया तो जो उनमें जो रंग है, उनके अंदर जो बेसिकली कलर्स हैं, वह धीरे धीरे बेसिकली क्या हो जाते हैं, डी कलर हो जाते हैं, उनको ब्लीचिंग कहते हैं, राइट। उसको क्या कहा जाता है, ब्लीचिंग कहा जाता है दोस्तों, इसको याद रखा जा सकता है। तो रिकॉर्ड टेम्परेचर देखा जा सकता है पूरी दुनिया के अंदर बेसिकली, है ना, लगातार बढ़ रहा है। हम भी परेशान हैं, जीव जंतु भी परेशान है, और खाली जीव जंतु जो कॉन्टिनेंट्स के नहीं, ओशियन के अंदर भी कुछ जीव जंतु है वो भी परेशान है। अब ये कॉरल्स बेसिकली होते क्या है, ये बेसिकली सहजीविता के अंतर्गत रहते हैं। इनके अंदर बेसिकली क्या होता है आपके अंदर कि एक तो होता है आपका आ, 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 कहीं ना कहीं सिंपल लाइफ बीइंग जिसको हम पॉलिप कहते हैं, और एक होता है इसके अंदर जूजेंथले करके एक एल्गी, है ना। सो एक तो कैल्शियम कार्बोनेट को सिक्रेट करता है जिससे इनका एक, एक स्केलेटन रहने की जगह मिलती है उसको, और दूसरा कहीं ना कहीं फोटोसिंथेसिस करता है और कलर देता है, है ना, एल्गी होता है। अब कहने की बात है ये कि ये जो सहजीविता है इन दोनों के बीच में एक सिम्बायोटिक रिलेशन है कि एक इसको रहने की जगह दे रहा है और एक इसको फूड या फोटोसिंथेसिस के प्रकाश संश्लेषण के थ्रू कहीं ना कहीं आ, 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 खाना बना के दे रहा है। तो ये दोनों ही बेसिकली एक पर्टिकुलर टेम्परेचर, एक पर्टिकुलर पीएच के ऊपर ही साथ में रह पाते। जैसे ही तापमान बढ़ा या पानी की पीएच चेंज हुई, पावर ऑफ हाइड्रोजन जिसको कहा जाता है, वह चेंज हुई, तो बेसिकली क्या हो जाएगा, ये जूजेंथले जो है इस स्ट्रक्चर को छोड़ करके चला जाएगा।
जूजेंथले मतलब एक एल्गी जो कलर के लिए, रंग के लिए कहीं न कहीं महत्वपूर्ण होता है। तो एक हेल्दी कॉरल है तो ये इस तरीके से रहेगा, स्ट्रेस्ड होगा, धीरे धीरे ब्लीच हो जाएगा। जैसे जैसे बेसिकली यहाँ पे कॉरल जो स्ट्रेस होगा तो एल्गी कॉरल को छोड़ के चला जाएगा, तो कॉरल इज लेफ्ट अनब्लीच्ड। और जब ये अनब्लीच्ड है, अब सोचो किसी भी स्ट्रक्चर को अगर खाना प्रॉपर ना मिले तो इस कॉरल को भी बेसिकली खाना कौन दे रहा था, वो एल्गी दे रहा था फोटोसिंथेसिस के थ्रू, प्रकाश संश्लेषण के थ्रू। सो एल्गी चला गया, अतएव वहां पे बेसिकली क्या है, वो ब्लीच हो गया और धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। पीछे खाली कंकाल बचेगा, कैल्शियम कार्बोनेट बचेगा। क्या बचेगा? कंकाल, कैर्बियन, कैल्शियम कार्बोनेट ही बचने वाला है, राइट। तो ये कुछ ऐसी सी स्ट्रक्चर आपको बेसिकली देखने को मिलेगी। You will be able to see these kind of structure, this kind of structure easily be able to see in the, है ना, कि सर यहां पे ये सारे क्या है, यह हम जो कहते हैं आपके पास में, जिनको हम कहते हैं प्रवाल या कॉरल्स कह सकते हैं, ठीक है ना। अब इनमें क्या होता है आपके साथ में कि सर ये जो प्रवाल है इसके साथ में कहीं ना कहीं ये देख पा रहे होंगे, ये है जूजेंथले, ये है शैवाल, ये है एल्गी। ये जब तक साथ में है तब तक बहुत ही बढ़िया है आपके पास में कि ये दोनों दोनों ही साथ में सबसाइड कर सकते हैं, कॉरल और जूजेंथले सर्वाइव करते हैं, एक रहने की जगह दे रहा है, एक खाने को सामान दे रहा है। अब क्या है, कॉरल जब भी स्ट्रेस हो जाता है, स्ट्रेस क्यों हो गया, एनवायरनमेंट के कारण, तापमान बढ़ गया, पीएच चेंज हो गई, केमिकल वगैरह के कारण, तो यह एल्गी इसको छोड़ के चला जाता है। ये जो एल्गी होता है ना, ये जो एल्गी है यहाँ पर जो रह रहा था वो देखो कलर हट गया, अब वो एल्गी हट के चला गया, तो इसको कहा जाता है ब्लीच कॉरल। ब्लीच मतलब कलर उड़ गया। व्हाइट शर्ट कभी आपके मम्मी पापा पहनते होंगे, है ना, ऑफिस के लिए, कई बार उस पर कोई धब्बे लग जाते हैं, तो मम्मी बेसिकली क्या निकालते हैं, ब्लीचिंग पाउडर, और उस व्हाइट कपड़े को उसमें रखते हैं, पूरा कैसा भी धब्बा हट जाता है, पूरा एकदम नया सा हो जाता है कपड़ा, राइट। ब्लीचिंग पाउडर से, ब्लीच मतलब डी कलर, रंग को उड़ा देना, है ना। तो यहां पे ब्लीच हो जा सकती है कि सर जो जूजेंथले है वो हट जाता है, इसका शैवाल हट गया है इसका, और कहीं ना कहीं ये वल्नरेबल है, तो कि अब इसको खाना कौन बना के देगा। सोचो कहीं ना कहीं अगर इसको पोषक तत्व न्यूट्रिशन नहीं मिलेंगे तो यह भी कहीं ना कहीं बीमार पड़ेगा, यह भी डिजीज के लिए वल्नरेबल है, eventually it will die, right. तो हमारे ग्लोबल वार्मिंग से खाली हम मनुष्य ही नहीं परेशान है, मनुष्य के अलावा पूरे जीव जंतु, पूरी बायोडायवर्सिटी, जैव विविधता भी परेशान है। एग्जाम्पल कोरल ब्लीचिंग आप लिख सकते हैं, लास्ट में जाते हुए कोरल विल डाई। अच्छा, इसके टाइम क्या होगा आपके पास में, अगर पानी की परिस्थितियां, तापमान, पीएच सही नहीं हुई तो कहीं ना कहीं यहां पे कोरल जो है वो पूरा का पूरा खत्म होकर के ब्लैक कलर अज्यूम कर लेगा। कैसा कलर अज्यूम कर लेगा? ब्लैक कलर अज्यूम कर लेगा। सो कॉरल देखो कुछ इस तरीके का होता है, कॉरल जो है ये इस तरीके से ग्रो हो रहा है आपके पास में तो हरा भरा होता है, पर जैसे ही पीएच चेंज हुई तो ये एल्गी इसको छोड़ के चली जाती है, और जैसे ही छोड़ के चली जाती है वल्नरेबल है, इट विल डाई. तो अगर आपके पास में कॉरल के साथ में एल्गी है तब तक ठीक है, अगर नहीं है तो इसे कॉरल ब्लीचिंग कहा जाता है। इस पे प्रश्न पूछा गया है 2018 की प्रीलिम्स में, most of the world's coral reefs are in tropical waters. क्या ये उष्णकटिबंधीय पानी में पाए जाते हैं क्या सर आपके पास में? बिल्कुल सर।
बिल्कुल पाए जाते हैं, क्योंकि तापमान चाहिए, टेम्परेचर चाहिए, सनलाइट होगी तभी तो प्रकाश संश्लेषण होगा। फोटोसिंथेसिस कहां होगी? जहां पे प्रकाश पहुंच जाएगा, ज्यादा गहरे पानी में भी नहीं होंगे, उथले पानी में होंगे ये कहीं ना कहीं, ठीक है ना। So one third of the world's coral reefs are located in the territories of the Australia, Indonesia and the Philippines. क्या यह आपके पास में स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है कि सर क्योंकि यह ऐसा एरिया है जहां पे वार्म ट्रॉपिकल वाटर पाया जाएगा, है ना। सो ये स्टेटमेंट सही है। Coral reef host far more number of the animals phyla than those hosted in the tropical rain forest. यह कहीं ना कहीं थोड़ा सा मेरे को गलत लग रहा है, है ना। सो, क्योंकि यहां पे यह एक स्टेटमेंट दे दिया ना फार मोर, यस इसमें डाइवर्सिटी बहुत होती है पर सारी तो नहीं होती। सो, यह मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे, you are right now in the in the Australian Pacific region, Australia के आसपास के प्रशांत महासागर का बेसिकली यह स्टडी है आपके पास में, ठीक है ना। संडे को क्लास नहीं होता है, मंडे से सैटरडे को ही क्लास होने वाला है, ठीक है बेटा। चलो, सो, यहां पे बेसिकली जो है अपीयरेंस बेस्ड डेफिनेशन अगर देखें तो कॉरल बेसिकली अपना अगर कलर को लूज कर जाए और सफेद हो जाए, इसको ब्लीचिंग कहा जाता है। जब कॉरल अपने जीवंत रंग खोकर सफेद हो जाते हैं तो उसे ब्लीचिंग कहा जाता है। और ये मूल्यवान परिभाषा मूल्यवान है क्योंकि कॉरल की वास्तविकता में एक पारदर्शक एक दर्शक कह सकते हैं आसपास का पानी किसी तरह से बदल गया है आपके पास में, क्योंकि आपके पास में कॉरल ब्लीचिंग से क्या पता चलता है, है ना, कॉरल ब्लीचिंग से हमको पता चलता है कि सर जो कॉरल है वो पैलर हो गए हैं, पारदर्शी हो गए हैं। And observer can say that कि सर आसपास का पानी जो है वो बदल गया है, कि सर प्रदूषण हो गया है, ग्लोबल वार्मिंग हो गई है, पानी का तापमान बढ़ रहा है, पानी का रासायनिक जो है कहीं ना कहीं इसके अंदर प्रदूषण चल रहा है, इसके कारण तो यह कहीं ना कहीं एक बायोडाइवर्सिटी का घातक भी है कि सर अगर कॉरल हेल्दी है तो इकोसिस्टम हेल्दी है। मेरीन इकोसिस्टम, समुद्री जो आपके पास में पारिस्थितिकी तंत्र है वो बहुत ही सुदृढ़ है, बहुत ही अच्छे से चल रहा है आपके पास में, ठीक है ना। सो, यहां पे सिम्बायोटिक रिलेशनशिप देखने को मिलती है। इसमें क्या होगा, there is more bleaching, most corals are home to a type of algae. Algae का नाम है जूजेंथले। एल्गी का क्या नाम है? जूजेंथले नामक एक प्रकार के जीवाणु के साथ में बेसिकली इस कॉरल का सहजीवी संबंध होता है, which gives the coral the colour. तो ये दो चीजें देता है, एक तो इसको कलर भी देता है प्लस इसको फूड भी देता है। क्या देता है? फूड भी देता है, पौष्टिक तत्व भी देता है। तो जूजोंथले जो है वो एमिनो एसिड्स, शुगर है ना, zooxanthellae provide amino acid sugar, और उनको वापस क्या मिलता है आपके पास में? Receive many minerals and the carbon dioxide in return. इसको याद रख सकते हैं आपके पास में। तो इनको एक रहने की जगह मिली और यह रहने की जगह के बदले कहीं ना कहीं रिटर्न में पोषक तत्व इनको देने की कोशिश कर रहे हैं।
इसको याद रखेंगे। तो कॉरल ब्लीचिंग बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस पे एक शॉर्ट नोट लिखना है आपको। क्या लिखना है? Write a short note, short note लिखना है आपको कॉरल ब्लीचिंग के ऊपर। अब सर पर्यावरण परिवर्तन का भी कुछ प्रभाव पड़ रहा है कि सर जैसे ही समुद्री पर्यावरण परिवर्तित होता है तो तापमान कहीं न कहीं बढ़ जाता है, तापमान बढ़ता है तो समुद्र जो है वह अम्लीय एसिडिक हो जाता है, और जब अम्लीय और एसिडिक हो जाता है तो कॉरल जो है उसके अंदर का जो ये जीवाणु है जूज़ैंथेले वो इसको छोड़ के चला जाता है। तो जो जूज़ैंथेले है वो कॉरल को लीव कर देता है टेम्परेचर और एसिडिटी के बढ़ने के कारण, पीएच के चेंज होने के कारण। और जब कॉरल फेड होने लग जाता है, वह धीरे-धीरे फीका पड़ने लग जाता है कलर में, तो उसको ब्लीच्ड कहा जाता है कि sir it is bleached coral. Coral continues to be stressed, they won't welcome the algae back and eventually die. तो कॉरल जो है बहुत लंबे समय तक बेसिकली जो है तापमान ज्यादा रहता है पानी का, पीएच ज्यादा रहती है, तो वह कॉरल्स जो हैं एल्गी को अपने अंदर बेसिकली वापस नहीं, एक सिम्बायोटिक रिलेशन स्टैब्लिश नहीं कर पाते, वो स्ट्रेस हो जाते हैं और धीरे-धीरे उनकी मृत्यु हो जाती है ना। ओवर स्ट्रेस इंक्लूजन क्या होगा आपका? Low tide and the water pollution. कि सर अगर कहीं न कहीं आपके पास में कम ज्वार की परिस्थितियां हैं, जल प्रदूषण होता है, ऐसी परिस्थिति के अंदर भी बेसिकली इवेंचुअली जो है कॉरल ब्लीचिंग हो सकती है। I guess this all points are quite clear. पूरे दुनिया के अंदर कई जगह पे बेसिकली कॉरल पाए जाते हैं। सबसे ज्यादा जो है आपको ट्रॉपिकल रीजन में, ट्रॉपिकल रीजन में जो गर्म पानी है इस वाले रीजन में देखने को मिलेगा, देखने को मिलेगा, है ना। तापमान उच्च चाहिए होता है, सूर्य का प्रकाश चाहिए होता है। सो खाली वार्म वाटर में नहीं, कुछ कोल्ड वाटर्स में भी आपको कॉरल देखने को मिल रही है, राइट। कुछ कोल्ड वाटर्स में भी आपको देखने को मिली, तो वार्म वाटर और कोल्ड वाटर दोनों में हो सकती हैं, इसको याद रख सकते हैं। तत्पश्चात आपका <coughs> बाढ़ के लिए बेसिकली यहाँ पे एक विवाद जो है, ये एक आर्टिकल है, यह मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं। You just need to read this in the homework, क्योंकि इसके अंदर ज्यादा बेसिकली डिस्कस करने लायक नहीं है। हमने ऑलरेडी पांच आर्टिकल इस पे डिस्कस किए हैं गत वीक में। तो यहाँ पे जीएस पेपर थ्री के डिजास्टर मैनेजमेंट, आपदा प्रबंधन में बेसिकली ये पढ़ना है कि उत्तर भारत में भी विनाशकारी बाढ़ आई है, रीजन जलवायु परिवर्तन, शहरीकरण को, उसकी कमियों को, बड़े शहरों को प्रभावित करने वाले जो इंफ्रास्ट्रक्चर बुनियादी ढांचे हैं उनकी खामियों को बताया जा सकता है इसके अंतर्गत, है ना। तो किस तरीके से वो सारे टॉपिक्स पे हमारा ध्यान आकर्षित हुआ है, हमने पिछले चार आर्टिकल्स में इसको अच्छे से पढ़ा है दोस्तों। सो, यह आर्टिकल आपको अच्छे से पढ़ना है जिसमें बाढ़ से रिलेटेड तमाम परिस्थितियां जो हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली के अंदर कॉज हुई हैं, इनका कहीं न कहीं एक समेकित और डिजास्टर के अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर क्या रोल हो सकता है, प्रशासन का क्या रोल हो सकता है, उस पर बात की गई है। काफी संकट और खतरों का सामना किया बेसिकली हमारी जनता ने हो चाहे प्रशासन ने हो, अभी हालिया में ही बेसिकली। और जनमानस में देखा गया अपना जो सीपी बताया जा रहा है दिल्ली का, है ना, यमुना का पानी वहां तक पहुंच गया, कनॉट प्लेस तक, हाँ। तो बताइए सर और क्या होगा, इतनी अधिक वर्षा हुई तीन से दस जुलाई तक, है ना, आठ में से पांच दिनों में अत्यधिक और बहुत अधिक वर्षा हुई। सो यहां पे आपके पास में आइकॉनिक लैंडमार्क्स ये है, the large part of the city included the iconic landmarks जैसे कि लाल किला, सुप्रीम कोर्ट, ये लगातार अभी भी पानी से भरे हुए हैं, फ्लडेड है, है ना। रीजन क्या है? दिल्ली के ऑफिशियल एट्रीब्यूट क्या करते हैं? Flooding of Yamuna in the upstream state. कि सर जो यमुना जी बह के आ रही है ना, ऊपर वाले जो स्टेट है, जैसे हिमाचल हो, उत्तराखंड वाला रीजन हो, फिर आ रही है आपके दिल्ली वाले रीजन में, कि सर यहाँ जो फ्लड्स आई है, यहाँ पे जो आपके ज्यादा से ज्यादा विशेषकर <clears throat> Yamuna नगर के अंदर एरिया में बाढ़ आई है आपके पास में, तो उसको वो बेसिकली फैला रहे कि दिल्ली में बैराज नदी के प्रवाह को प्रभावी ढंग से विनियमित और पुनर्निर्देशित करने में भी असमर्थ रह रहे हैं। They are not able to control. प्रकृति को कौन कंट्रोल कर सकता है? और दिल्ली के अंदर यमुना जी बेसिकली क्या हो गए, ओवर फ्लडेड हो गए। ऑब्वियसली अपने बैंक के लेफ्ट और राइट के अंदर भी बेसिकली ये डिविएट हो रही है, ठीक है ना। तो जो परिस्थिति बिहार में रहती है, जो परिस्थिति वेस्ट बंगाल में रहती है दामोदर के कारण, वह परिस्थिति अब यमुना के कारण दिल्ली में बनने जा रही है। Welcome to twenty first century Delhi. चलिए दोस्तों, अब आपको जो होमवर्क दिया गया है वो अभी के अभी करना है आपको, उसके लिए कोई वेट नहीं करना है। समटाइम्स लेटर बिकम्स नेवर। एक क्लास के बाद करता हूं, खाना खाने के बाद करता हूं, एक ब्रेक लेने के बाद करता हूं, नेवर। जब लोहा गर्म है तभी हथौड़ा मारा जाए, यह सूत्र हमेशा याद रख लेना आप लोग, ठीक है ना। और never underestimate the investment you have made in yourself. यह कहीं ना कहीं आपका जो समय है, जो ऊर्जा है, जो प्रयास है, जो एफर्ट्स है, जो आप खुद में निवेश कर रहे हैं, इसको कभी भी कम मत आंको, क्योंकि आपको नहीं पता है आज जो आप कोशिश करेंगे कल आपके इंटरेस्ट में, कल आपका इंटरेस्ट आपके पैशन में, कल पैशन क्यूरियोसिटी में और कल क्यूरियोसिटी परसिवरेंस में कन्वर्ट हो जाएगी, और एक दिन आप ही के नाम के आगे लगने वाला है आईएएस और पीसीएस, फला फला फला, right. So waiting for that day, then definitely you should involve yourself. Let's do the some practice. आज जो हमने पढ़ा है कि निम्न पर विचार करें, Kuwait, Iran, Turkey, Syria, Jordan, Saudi Arabia, है ना। कौन कौन से जो है रीजन वह इराक से बाउंड्री लगाते हैं। हमको पता होना चाहिए कि छह के छह लगाते हैं। अभी हमने मैप देखा था, ये छह के छह बाउंड्री लगाते हैं, हाँ या ना, राइट। <clears throat> फिर है सर आपके पास में लाइटनिंग के संदर्भ में एक कथन दे रखा है, इस पे आपको विचार करना है कि भारत में बिजली गिरने के लिए पूर्व चेतावनी प्रणाली मौजूद है। पांच दिन से लेकर के तीन घंटे तक का पूर्वानुमान उपलब्ध कराती है क्या आपके पास में? कि याद रखना पांच दिन नहीं है, पांच घंटे, पांच घंटे से लेकर के पांच तीन घंटे तक का पूर्वानुमान देती है ये। राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण सम्मेलन जो है इस मंच के अनुसार पूर्वोत्तर राज्य के अंदर बेसिकली बिजली गिरने की मौतों की संख्या अधिक है क्या आपके पास में? सर याद रखना बिजली उधर गिरती ज्यादा है, मौतें तो मध्य भारत में ज्यादा होती हैं, राइट और रॉन्ग आपके पास में? सो <clears throat> यहां पे स्टेटमेंट गलत कौन सा है? टू ओनली, टू ओनली, यह स्टेटमेंट गलत है, यह सही हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है गिबन्स के बारे में। गिबन्स ये सबसे स्मॉलेस्ट है और फास्टेस्ट है, सभी एप्स में स्ट्रॉन्ग फैमिली बॉन्ड्स होते हैं आपके पास में। ऑब्वियसली सर अभी हमने पढ़ा है कि सबसे कम साइज में और सबसे फास्ट दौड़ने वाले और परिवार में बेसिकली जो है इनके अच्छे खासे संबंध होते हैं। They live in the tropical sub tropical forest. क्या ये ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में रहते हैं? In the southern part, south eastern part of the Asia, south eastern part of Asia कहीं ना कहीं गलत हो गया आपका। सो इन इंडिया ये वाला स्टेटमेंट जो है आपके पास में क्या होगा, गलत हो गया। सो इन इंडिया टू स्पीसीज हैं गिबन्स के आपके पास में। सर गिबन्स की दो स्पीसीज थोड़ी हैं, गिबन की तो एक ही स्पीसीज है आपके पास में भारत में, है ना, नॉर्थ ईस्ट में जो पाई जाती है, दैट्स इट। सो यहाँ पे दो कथन जो है ना, these two statements are wrong. Coral bleaching का बताओ, आंसर बताओ इसका। It is condition where corals lose their vibrant colours and turn white. Obviously corals live in symbiotic relation with the algae zooxanthellae. Obviously bleaching of the coral is not always a death knell. यह हमेशा ही बेसिकली क्या नहीं है आपके पास में, राइट right? प्रवाल का ब्लीचिंग हमेशा मौत की घंटी नहीं है। Obviously it is a kind of, ठीक है ना। सो, यहाँ पे कौन सा statement, which of the given above is are incorrect, all three are incorrect. It is condition coral bleaching के अंदर नन यहां आंसर होगा। चलो, सो, <clears throat> किस समूह में निम्नलिखित चार देशों में सभी संपूर्ण प्रगतिशील समझौता जो ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप जो है उसके सदस्य हैं? तो यहाँ पे कौन कौन से, चिली, कनाडा, सिंगापुर और ये, ठीक है ना। यहाँ पे आपका यूएसए सदस्य नहीं है, ठीक है ना। दूसरा फिर यहाँ पे बाकी देशों के अंदर कहा जाए तो यहाँ भी यूएसए आ गया, यहाँ फिर क्या है, यहाँ पे साउथ कोरिया आ गया, ये सदस्य नहीं है, ये यूएसए यहाँ पे सदस्य नहीं है आपके पास में। सो इस तरीके से इसको याद रखा जा सकता है। That's it for the day. और अगर आपको पसंद आया है ये सेशन तो डेफिनेटली सेक्रीफाइस सम टाइम, इसको रिवाइज कीजिए, इसको कंसाइज कीजिए, पढ़िए, अपने आंसर को सबमिट कीजिए, बिकॉज आज के सेक्रीफाइसेस जो हैं कल की सक्सेस के अंदर कन्वर्ट होने जाती हैं। और आलस बिल्कुल मत कीजिए, लेजीनेस जो है उसको त्याग दीजिए, आलस को त्याग दीजिए, क्योंकि कहा जाता है आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महान रिपु नास्ति बंधुर्य समा नास्ति उद्यम समा बंधुर्य कृत्वा नवसीदति। क्या कहा जाता है कि सर मेहनत के समान आदमी का कोई दोस्त नहीं है और आलस के समान कोई दुश्मन नहीं है। तो प्लीज हाथ जोड़ से आप सबसे निवेदन है कि लेजीनेस को छोड़ दीजिए। एक दिन, दो दिन, तीन दिन थोड़ा सरदर्द रहेगा, बॉडी पेन रहेगा, बुखार आएगा, क्योंकि आपका होम्योस्टेसिस पूरा चेंज होगा, बॉडी क्लॉक चेंज होगा, पर इट वर्थ इट। जिस दिन तुम आईएएस बन जाओगे it totally worth it, no matter how hard it is, you are going to make it, right. So दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, जगदीश जांगिड़ सर लिख के, जे जे सर पीडब्ल्यू यूपीएससी पे अपने जितने भी आर्टिकल्स हैं उनकी समरी, अपने होमवर्क्स को सबमिट कीजिए। I will be definitely able to help you out with your queries. Comment section में लिख के जरूर बताइए कैसा लगा आपको ये session. Don't forget to like, share and comment below your opinion. I am always more than happy to really give the credit and definitely है ना like open to the amendments. आपको लगता है कि जे जे सर और कुछ बेहतर किया जा सकता है, आप जरूर बताएं, we will be able to help you out in that. Thank you, thank you, thank you. जय हिंद, मिलते हैं कल।